कौन सा है? सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। उसके बाद कौन सा है? मेंसुरेशन। उसके बाद कौन सा है? इंट्रोडक्शन टू द ग्राफ। उसके बाद कौन सा है? That is exponential power. तो पहले चार चैप्टर अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए। वाह वाह सर, क्या बोल दिया आपने। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए कि दाना खाक में मिलके गुले गुलजार होता है। 9.1 में कौन सा करना है? क्वेश्चन नंबर थ्री पहला और दूसरा पार्ट उसका, क्वेश्चन नंबर फोर का ए और बी पार्ट करना है, और फिर एक्सरसाइज 9.2 में क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट करना है, क्वेश्चन नंबर टू के सारे पार्ट्स करने हैं। क्वेश्चन
सर हमें तो एक भी चैप्टर नहीं आता। बेटा आपको चैप्टर आना चाहिए क्योंकि पूरा साल आपने पढ़ा है, चैप्टर आना चाहिए बेटा, नहीं तो आप अपने के।
Thanks for watching me. अल्लाह हाफिज, अल्लाह राखा, जय हिंद। हेलो, आवाज मेरी आ रही है? रुखसाना, फरजाना, नजीर, बशीर, नाजिया, कुलदीप कौर, सरदीप सिंह, मेरे बच्चे, दानिश, आपको मेरी आवाज क्लियर आ रही है? ओके, अच्छा, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए। वाह वाह सर, क्या बोल दिया आपने। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए कि दाना खाक में मिलके गुले गुलजार होता है, कि दाना खाक में मिलके ही गुले गुलजार होता है। अब इसमें थोड़ा सीड जर्मिनेशन का भी कंसेप्ट है, बट ये शेर गालिब साहब का मोटिवेशनल है कि अपने अगर कुछ लाइफ में पाना है तो अपने आप को इतनी मेहनत करो कि मिटा दो अपने आप को, इतनी मेहनत करनी चाहिए। अच्छा, मैं उस टॉपिक पे बात करना चाहूंगा जिसके लिए आप इस वीडियो में आए हो, that is YOUR MATHS'S PAPER IS HERE, CLASS 8TH JKBOSE। अच्छा, इस, इ, इस वीडियो में मैं आपको क्या समझाने की कोशिश करूंगा। बशीर मेरी बात ध्यान से अच्छे से सुनना, नाजिया मेरी बात ध्यान से सुनना, इरम मेरी बात ध्यान से सुनना। मैं क्या बताने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में? इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको मैथ्स का मॉडल पेपर करवाऊंगा कि मैथ्स का पेपर आएगा कैसे, और उसके बाद हर चैप्टर में से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिक करवाऊंगा ताकि आपके लिए मैथ करना आसान हो जाए। इरम, आपको आवा-, आपको मेरी आवाज आ रही है ना? आपको मेरी बात समझ आ रही है ना?
चलो जी, हम डिस्कस करते हैं कि पेपर का पैटर्न क्या रहने वाला है। देखो ध्यान से, आपको कुल मिला के आठ चैप्टर आने वाले हैं। कौन कौन सा चैप्टर? That is ये chapter one, two, three, four, five, six, seven, eight. कितने चैप्टर हैं टोटल कुल मिला के? आठ चैप्टर हैं। Practical geometry, square and square roots, cube and cube root, algebraic expression, mensuration, exponential and power, introduction to graph, playing with a number. Sir sir हमें तो एक भी चैप्टर नहीं आता। बेटा आपको चैप्टर आना चाहिए क्योंकि पूरा साल आपने पढ़ा है। चैप्टर आना चाहिए बेटा, नहीं तो आप अपने के साथ धोखा कर रहे हो। अब सुनना ध्यान से, अब ना चैप्टर में आपको क्लियरली बता दिया है कि सवाल कैसे आएंगे। सवाल इस चैप्टर में से ध्यान से समझना, ये C L one, C L two, C L three और टोटल मार्क्स ये है क्या चीज है, इसमें क्या है, ये इसका मतलब है that is very easy सवाल, इसका मतलब है इजी सवाल, और इसका मतलब है that is hard सवाल। इसमें सिर्फ चीजें याद करने वाली होंगी, इसमें चीजें याद करने वाली और थोड़ा सा कंसेप्ट लगेगा। यहां पे क्रिटिकल थिंकिंग लगेगी, यहां पे सोचना पड़ेगा बेटा कि कैसे करना है। होप आपको मेरी बात समझ आ रही होगी, मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं। अच्छा, प्रैक्टिकल ज्योमेट्री से आपको एक इजी सवाल, मतलब एक नंबर का वेरी इजी आएगा, इजी कोई नहीं होगा, और पांच नंबर का हार्ड सवाल होगा। टोटल कितने होंगे? छह। वैसे ही स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स में से दो नंबर, जीरो नंबर, दो प्लस एक नंबर, टोटल कितना हो गया? पांच। फिर क्यूब एंड क्यूब रूट में से वेरी इजी सवाल, दो नंबर का इजी कोई नहीं आने वाला, और हार्ड सवाल दो प्लस एक नंबर का आ सकता है, और टोटल मार्क्स कितने हो जाएंगे? पांच। एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में से वेरी इजी सवाल तीन नंबर का, आ, उसके बाद इजी सवाल एक और एक नंबर का, और हार्ड सवाल तीन नंबर का, टोटल कितने हो गए? आठ। सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर ये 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 एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है। उसके बाद मेंसुरेशन में से वेरी इजी सवाल दो आ जाएंगे एक एक नंबर के, फिर इजी सवाल दो नंबर का, फिर हार्ड सवाल तीन नंबर का, टोटल मिला के सातवां। मतलब अगर आपने कोई चैप्टर तैयार करना है तो ये याद रखना कि अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन पहले तैयार कर लो और फिर उसके बाद मेंसुरेशन तैयार कर लो। फिर है एक्सपोनेंशियल पावर, वेरी इजी सवाल एक नंबर का, इजी सवाल दो नंबर का, हार्ड सवाल तीन नंबर का, टोटल कितने हो गए? छह नंबर के। फिर इंट्रोडक्शन टू द ग्राफ पांच, वेरी इजी पांच नंबर के सवाल आएगा। अच्छा, उसके बाद इजी सवाल एक नंबर का आएगा और हार्ड सवाल एक नंबर का आएगा, और टोटल कितने? सात। मतलब पहले इंट्रोडक्शन टू द, पहले आपने अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन करना है, मेंसुरेशन करना है, फिर इंट्रोडक्शन टू द ग्राफ करना है, फिर एक्सपोनेंशियल टू द पावर करना है। Playing with number, very easy सवाल एक और एक दो नंबर का आ जाएगा, इजी सवाल तीन नंबर का आ जाएगा और हार्ड सवाल एक नंबर का आ जाएगा। टोटल कितना? छह। इन सबको सम करोगे तो आपका पेपर कितने नंबर का रहने वाला है? पचास नंबर। रुखसाना समझ आई, आपका पेपर कितने नंबर का है? पचास नंबर का। और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है? सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। उसके बाद कौन सा है? मेंसुरेशन। उसके बाद कौन सा है? इंट्रोडक्शन टू द ग्राफ। उसके बाद कौन सा है? That is exponential power. तो पहले चार चैप्टर आपने ये पहले करने हैं, फिर उसके बाद दूसरे चैप्टर्स पे जाना है। अच्छा, ये आगे वही चीज लिखी है जो मैंने C, C L, C L two, C L three के बारे में मैंने बताया है। उसके बाद ध्यान से देखना, इस पेपर में टोटल कितनी सेक्शंस होगी? सेक्शन ए, फिर आएगी सेक्शन, सेक्शन बी, फिर सेक्शन आएगी सी और फिर सेक्शन आएगी डी। टोटल कितनी पेपर में सेक्शंस? चार। टोटल कितनी सेक्शन? चार। दिमाग में रखना, टोटल कितनी सेक्शंस रहेंगी? फोर सेक्शन रहेंगी। कितनी रहेंगी फरजाना? चार सेक्शंस रहेंगी। और चार सेक्शन में जो पहले पहली सेक्शन होगी उसको क्या नाम दिया गया है? That is section A. Section A, ये याद रख लेना। सेक्शन ए में टोटल ग्यारह सवाल होंगे। सेक्शन ए में कितने सवाल होंगे? ग्यारह। देखना, एक सवाल, दो सवाल, तीन सवाल, चार सवाल, पांच सवाल, छह सवाल, सात सवाल, आठ सवाल, नौ सवाल, उसके बाद दस सवाल, ग्यारह सवाल, बारह सवाल, तेरह सवाल। अब ये मॉडल पेपर दिया है तो कोशिश ये करना कि मॉडल पेपर के अलावा भी सवाल करना, ये नहीं दिमाग में रखना कि मॉडल पेपर दे दिया तो यही पेपर पूछ लेगा। मॉडल भी तैयार करना, बट साथ साथ में दूसरे क्वेश्चन पे भी ध्यान देना है। फिर सेक्शन बी, सेक्शन बी में कितने सवाल? सेक्शन ए एक एक नंबर के तेरह सवाल थे। सेक्शन बी में दो दो नंबर के मार्क्स आएंगे। दो दो नंबर्स के कितने आएंगे? दैट इज एक सवाल, दो सवाल, तीन सवाल, चार सवाल, पांच, छह, पांच, छह, पाँच और छह सवाल आएँगे। टोटल सेक्शन बी में कितने सवाल होंगे? टोटल कितने होंगे? छह सवाल। और दो नंबर के होंगे और टोटल मिला के कितने हो जाएँगे? बारह नंबर। मतलब तेरह नंबर पहले से और बारह नंबर यहाँ से। देख लो, एक, दो एक, दो और चार कितने हो जाएँगे? छह सवाल। बारह नंबर यहाँ से। सेक्शन सी में कितने सवाल होंगे? एक सवाल, दो सवाल, तीन सवाल, चार सवाल, पाँच सवाल। ठीक है? पाँच सवाल पाँच सवाल और कितने नंबर के हैं? तीन नंबर के। तो कितने हो गए? पंद्रह नंबर यहाँ से हो गए। और फिर last section that is section D हर एक सवाल पाँच नंबर का होगा। दो सवाल आएँगे। एक पाँच नंबर के ना सेक्शन डी में पाँच नंबर के होंगे दो सवाल। तो ये टोटल मिला के कितने होंगे? दस। ठीक है, टोटल मिला के कितने होंगे? दस। दस ये, पंद्रह ये, कितने हो गए? पच्चीस। पच्चीस और बारह, पच्चीस और बारह, क्योंकि छह ये सवाल हो जाएँगे। पच्चीस और बारह कितने हो गए? थर्टी सेवन थर्टी सेवन और ये तेरह सवाल कितने हो गए? ये तेरह सवाल कितने हो गए? सैंतीस और तेरह टोटल नंबर का हमारे पास पचास नंबर का पेपर हो गया। क्या बोला मैंने? सेक्शन ए में एमसीक्यू होंगे तेरह नंबर के, उसमें टफ भी हो सकते हैं, वेरी इजी भी हो सकते हैं, इजी भी हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है तेरह नंबर का ये, और फिर सेक्शन बी में छह नंबर, बारह नंबर के, मतलब हर सवाल दो दो नंबर का, ये कितने का होगा? That is बारह नंबर का, तेरह और बारह कितने हो गए? पच्चीस, पच्चीस और सेक्शन सी में टोटल कुल मिला के पाँच सवाल हैं, तीन तीन नंबर के, तो पंद्रह ये, पच्चीस और पंद्रह कितने हो गए? चालीस। और सेक्शन डी में दो सवाल होंगे पाँच पाँच नंबर के, और दोनों में आर होगा, तो पाँच दूने दो, तो ये कितना हो जाएगा? दस। टोटल हमारे पास मार्क्स कितने बनेंगे? टोटल हमारे पास पचास मार्क्स होंगे। अच्छा सुनो मेरी बात अब ध्यान से, मैं बोल रहा हूं हमारे पास, हमारे पास, हमारे पास अच्छे से मैं बोलूं, हमारे पास कुल मिला के आठ चैप्टर हैं, और मैंने ना, मैंने ना आपको वहां पे चैप्टर आठ गिन के बताए थे, चैप्टर के नाम नहीं बताए थे, चैप्टर के नाम बताए थे, चैप्टर नंबर नहीं बताए थे। यहाँ पे मैं चैप्टर नंबर भी बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं जो पहला चैप्टर मैंने बताया था वो चैप्टर नंबर फोर है आपकी बुक का, जिसका नाम क्या? प्रैक्टिकल ज्योमेट्री। आप साथ साथ में लिखते जाओ। ये एक्सरसाइज 4.1 से क्वेश्चन नंबर वन और सेकंड पार्ट करना है, और फिर कौन सा पार्ट करना है? फोर्थ पार्ट करना है। फिर एक्सरसाइज 4.2 में से क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट करना है और एग्जाम्पल थ्री करनी है। ये बार बार सवाल पूछे गए हैं, ये पक्का करके जाना, और कुछ करो ना करो तो ये सवाल पक्का करके जाना बशीर साहब। फिर उसके बाद एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन नंबर टू तीसरा पार्ट, फिर एग्जाम्पल फोर करनी है। फिर एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर टू और पार्ट कौन सा करना है? सेकंड करना है। एक्सरसाइज 4.5 क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री करना है। ये वो वाले सवाल बता रहा हूं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। पेपर से पहले ये सारे सवाल एक बार देख के जाना। यहां पे हमारा चैप्टर नंबर फोर मतलब प्रैक्टिकल ज्योमेट्री खत्म होता है। उसके बाद हमारे पास आता है चैप्टर नंबर सिक्स और ये क्या है, that is square and square number. इसमें टोटल कितनी एक्सरसाइज है, चार एक्सरसाइज हैं। एक्सरसाइज फर्स्ट सिक्स पॉइंट वन से फुल क्वेश्चन करने, सारे क्वेश्चन करने, सारे इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल दूसरी और तीसरी करके जानी है। सिक्स पॉइंट टू में क्वेश्चन नंबर टू करना है, एग्जाम्पल चौथी और पांचवी करनी है। उसी तरह से एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर थ्री, फोर, फाइव और टेन करना है। उसी तरह से क्वेश्चन एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट फोर में क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री, सिक्स और क्या करना है, क्वेश्चन नंबर सेवन करना है। यहां पे हमारा स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट भी क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। उसी तरह से हमारे पास है क्यूब एंड क्यूब रूट्स। इसकी दो एक्सरसाइज हैं चाचा, दो एक्सरसाइज में पहली एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन में क्वेश्चन नंबर टू, थ्री और फोर करना है और दूसरी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट टू में से क्वेश्चन नंबर वन और थ्री करना है। इसी तरह से हमारे पास है chapter number nine, chapter number nine algebraic expression and identities, most important chapter है। आठ नंबर का आता है। इसमें एक्सरसाइज कितनी है, एक, दो, तीन, चार और पांच एक्सरसाइज है। नाइन पॉइंट वन में कौन सा करना है, क्वेश्चन नंबर थ्री पहला और दूसरा पार्ट उसका, क्वेश्चन नंबर फोर का ए और बी पार्ट करना है, और फिर एक्सरसाइज नाइन पॉइंट टू में क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट करना है, क्वेश्चन नंबर टू के सारे पार्ट्स करने हैं, क्वेश्चन नंबर फोर का चौथा पार्ट करना है, क्वेश्चन नंबर पांच का पांचवा पार्ट करना, समझ आई। फिर एक्सरसाइज नाइन पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकंड पार्ट करना है, क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट ए एंड बी करना है, क्वेश्चन नंबर फाइव के सारे पार्ट करने हैं। और बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ये PDF फाइल आपको मिलेगी। ये PDF फाइल सर कहां मिलेगी? ये PDF फाइल मेरे TELEGRAM CHANNEL पे मिलेगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, प्लीज उसको ज्वाइन कर लेना। अच्छा, फिर उसके बाद है एक्सरसाइज नाइन पॉइंट फोर क्वेश्चन number one का चौथा पार्ट, क्वेश्चन नंबर थ्री का कौन सा पार्ट, सातवां पार्ट, ठीक है। फिर एक्सरसाइज नाइन पॉइंट फाइव का क्वेश्चन नंबर वन का कौन सा पार्ट, चौथा पार्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का कौन सा पार्ट, that is छठवां पार्ट, और क्वेश्चन नंबर सिक्स के सारे पार्ट करके जाने हैं बशीर साहब, ध्यान में रखिएगा इसका। और क्वेश्चन नंबर एट का पहला पार्ट, यहां पे हमारा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज भी क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। फिर आता है चैप्टर नंबर टेन, जिसको क्या बोलते हैं मेंसुरेशन। मैंने इसकी नंबरिंग, इसके नंबर्स बता दिए, ये कितने नंबर का आता है। उसमें एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन के कौन सा क्वेश्चन करना है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा करके जाना। उसके बाद एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू का question number four, five, six, eight और टेन करके जाना। उसके बाद एक्सरसाइज टेन पॉइंट थ्री का कौन सा करना है, थ्री, फोर, सेवन, नाइन और टेन करके जाना है। और उसी तरह से एक्सरसाइज टेन पॉइंट फोर का कौन सा करके जाना है, थ्री, फाइव, सिक्स और एट करके जाना है। यहां पे हमारा चैप्टर मेंसुरेशन भी खत्म हो जाता है। अच्छा, उसके बाद है exponential and power. Exponential power की दो एक्सरसाइज हैं, एक्सरसाइज 11.1, एक्सरसाइज 11.2। एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन नंबर थ्री का second, third and fifth part करना है, क्वेश्चन नंबर फोर करना है, फाइव करना है और क्वेश्चन नंबर कौन सा करना है, सिक्स करना है। और दूसरी एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन के सारे पार्ट करने हैं और क्वेश्चन नंबर फोर करना है। ये PDF फाइल मिलेगा, आप टेंशन ना लो कि मास्टर धड़ाधड़ टराटर बोल रहा है, बात समझे कि नहीं आई। ये मिलेगी आपको PDF फाइल, इरम जी मिलेगी PDF फाइल, टेंशन ना लो आप, ठीक है, ध्यान में रखो। और आपको यही सवाल, ये सवाल पहले प्रैक्टिस करना, फिर टाइम मिले तो दूसरे सवाल पे जाना, क्वेश्चंस पे जाना, ठीक है। फिर है इंट्रोडक्शन टू ग्राफ, इसकी तीन एक्सरसाइज हैं। एक्सरसाइज 14.1 से क्वेश्चन नंबर फाइव के मोस्ट पार्ट, मतलब सारे पार्ट करने हैं। 12.2, 14.2 से क्वेश्चन नंबर वन और टू करना है और एक्सरसाइज 14.3 से क्वेश्चन नंबर वन के फुल पार्ट करने, सारे पार्ट करने। क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट सेकंड करना है। फिर है प्लेइंग विद नंबर, इसकी कितनी एक्सरसाइज है, दो एक्सरसाइज हैं। एक्सरसाइज 15.1, इसका कौन सा क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट पार्ट सिक्स, एट्थ और टेंथ पार्ट करना है। और उसके बाद एक्सरसाइज 15.2 का क्वेश्चन नंबर टू, थ्री और फोर करना है। होप आपको होप आपको जो मैंने बोला है वो चमका होगा। जितने सवाल मैंने बताए हैं पहले वो वाले सवाल करने हैं, फिर दूसरे वाले सवालों पे जाना है। और मैंने मॉडल पेपर भी आपको बहुत अच्छे से समझाया है। अब क्या करना है, ये वाली जो PDF फाइल है इसको टेलीग्राम, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Wajahid गब्बर सर, वो आपने लिंक को ओपन करना है और आपको ये वाली PDF फाइल क्या कर जाएगी, मिल जाएगी। और और ध्यान से समझना, क्या अच्छे से मेहनत करना, अच्छे से पढ़ना, ताकि आपके बहुत अच्छे मार्क्स आए board में। मैं आपको ये चीज भी बताऊंगा कि किस तरह से पेपर को प्रेजेंट करना है आने वाली वीडियोस में। ओके, तब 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 के लिए आप अच्छे से रोजे रखें, अपने अल्लाह को याद रखें, अपने अल्लाह को याद करें, दुआ करें कि जो आप मेहनत कर रहे हो वही पेपर आए। बात समझ आई कि नहीं आई? और और मेहनत करते रहो, मेहनत करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, इंशाल्लाह आपको उस चीज का फल मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आ, मैं ऐसा ही कंटेंट आपके लिए आता लाता रहूंगा। Thanks for watching me.
अल्लाह हाफिज, अल्लाह राखा, जय हिंद।